दोस्तो फुल सौंग आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कॉपी राइट के वज़े से म्यूजिक बंद कर रखा है तो दोस्तो कैसे हो आप सब उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत ही बढ़िया होगे तो मैं आज को आपके लिए को और निए ट्रेंडिंग BFX वीडियो का टूटोरियल लेकर तो जिस वीडियो को आप ने अभी अभी मेरी वीडियो के स्टार्टिंग में देखा इस वीडियो को अभी तक रुपोजो एफ पर किसी नहीं भी बनाकर अपलोड नहीं किया है अगर आप कुछ इस तरह का यूनिक कंटेंट बनाकर अपनी रुपोजो आईडि पर अपलोड करते हो तो आपके वीडियो बाइरल होने के चांस बहुत ही जादा है तो आज मैं इसी वीडियो का टूटोरियल लेकर आया हूँ तो इससे पहला आप अपने भाई का नाम जान लीजिए मेरा नाम है अमित और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके और हमारे यूट्यूब चैनल इसर की टैक में अगर आप मेरे चैनल पर नयात मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन बैल को जरूर ओन कर लें क्योंकि मैं ऐसी ट्रेंडिक वीडियो अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ और हो सके तो वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि बहुत भी रुपोज वैप पर कुछ लाइक और फॉलवर बढ़ा सकें तो चल ज़िए चलते हैं मैं मोबाइल फॉन की स्क्रीण पर भहें पर चलकर मैं आपको आगे का प्रोसस बताता हूं किस वीडियो को अडिट कैसे करना है तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फॉन में पावर डारेक्टर अपको उपन करना उपन करने के बाद आपको create a new project पर क्लिक करना है इसके बाद जो आपको expert ratio लेना बूलेना 9.16 का इस पर क्लिक करने के बाद आपको OK पर क्लिक कर देना है देन यहां से आपको एक color board select करना है और इस color board का size आपको 9.8% तक कर देना है इसके बाद आपको अपनी gallery में इस एक photo को ले लेना है फिर इस photo layer पर tap करना है pencil वाले एकन पर क्लिक करना है फेड वाले option पर क्लिक करके इसके feed को off कर देना है और इस photo layer पर tap करके आपको इस screen की size में कर लेना है इसके बाद आपको इस photo layer पर tap करना और आपको इस background के बराबर कर देना है इसके बाद आपको इस video के description box में एक video का link मिल जागा आपको इस video को download कर लेना है ए फिर इस video लेयर पर tap करना pencil वाल एकन पर click करना है volume वाले option पर click करके इसके volume को off कर देना है फिर इस video layer पर tap करना pencil वाले icon पर click करना है fade वाले option पर click करके इसके fade को off कर देना है और इस video layer पर tap करके आपको इसे screen के size में कर लेना है फिर इस video layer पर tap करना pencil वाले icon पर click करना है chroma की पर click करना है और जो key color वो sky blue select करना जगा पर रखकर दबा देना है then यहाँ से deny इसको 0% कर देना और color range को आपको adjust करना है color range को आपको 31% तक कर देना है then आपको अपनी वीडियो को play करना है तो हमारी photo थोड़ी आउट आ रहे हैं आपको अपनी photo वाली layer पर tap करना है और कुछ इससे इस परकार से करना है जाके हमारे photo सही तरीके देखा जिस परकार से मैं कर रहा हूँ यहाँ पर अपनी photo को रख देना है then आपको वीडियो प्ले करनी है तो आप देखो हमारा वीडियो बनके तयार हो चुका है आपको अरवाल निसान पर tap करना produce वीडियो पर click करना है save to gallery पर click करके produce पर click कर देना है कुछ loading लेगा और आपकी gallery में save हो जाएगा तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको पसंद है वीडियो के लाइक जरू करें